C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का चौथा पाठ, Amrita की कहानी। पृष्ठ इकतीस। Amrita के दोस्त। Amrita सुबह सुबह उठकर अपने सारे दोस्त पेड़ों से खुशी से मिलती थी। Amrita के लिए रोज़ उनमें से एक पेड़ उस दिन के लिए ख़ास होता था। वह उस पेड़ से लिपट कर उसके कान में धीरे से कहती, दोस्त, तुम सुंदर और ताकतवर हो। तुम ही हो जो हम सबका ध्यान रखते हो। इसके लिए धन्यवाद। मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। तुम अपनी शक्ति मुझे भी दो। Amrita की तरह गाँव के दूसरे बच्चों की भी पेड़ों से दोस्ती थी। वे घंटों पेड़ों की छाया में खेलते थे। क्या तुम्हारे घर के आसपास किसी मैदान या स्कूल के रास्ते में कोई ऐसी जगह है जहाँ पेड़ लगाए गए हैं? उन्हें वहाँ क्यों लगाया गया है? पृष्ठ तैंतीस। क्या तुमने किसी को उनकी देखभाल करते देखा है? किसको? क्या उनमें से किसी पेड़ पर फल लगते हैं? उन्हें खाता कौन है? ललिता को लगता है कि उसके स्कूल की दीवार के साथ उगे हुए छोटे-छोटे पौधे और घास किसी ने लगाए नहीं हैं। क्या तुम भी किसी ऐसी जगह के बारे में जानते हो जहाँ घास, छोटे-छोटे पौधे और पेड़ अपने आप ही उग गए हों? तुम्हें यह क्यों लगता है कि ये पौधे अपने आप उग रहे हैं? पेड़ खतरे में। समय बीतता गया, Amrita बड़ी हो गई। एक दिन वह अपने पेड़ों से मिल रही थी, तभी उसने देखा कि गाँव में कुछ अनजान लोग कुल्हाड़ी लेकर खड़े हैं। पूछने पर पता चला कि वे राजा के आदमी थे। राजा के कहने पर वे लकड़ी के लिए पेड़ काटने आए थे। लकड़ी राजा के महल के लिए चाहिए थी। पृष्ठ चौंतीस। यह सुनते ही Amrita के होश उड़ गए। उन आदमियों ने जिस पेड़ को काटने के लिए चुना, Amrita उस पेड़ से लिपट गई। उन लोगों के डराने धमकाने पर भी वह नहीं हटी। राजा के आदमियों को राजा की बात तो माननी थी, वरना उनकी अपनी जान चली जाती। उनकी कुल्हाड़ी के एक ही वार से Amrita के पैरों से खून बहने लगा और वह गिर गई। लेकिन उसने पेड़ को नहीं छोड़ा। Amrita को देखकर उसकी बेटियों और गाँव के तीन सौ से भी ज़्यादा लोगों ने पेड़ों से लिपटकर अपनी जान दे दी।
जब राजा को इस बात का पता चला तो उन्हें यह बात समझ नहीं आई कि लोग पेड़ों के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। वे खुद वहाँ आए और स्वयं लोगों का पेड़ों के प्रति प्यार देखा। तुम्हें याद है ना उस गाँव के बुज़ुर्गों की बातें? अगर पेड़ और जानवर नहीं होंगे तो क्या हम रहेंगे? इस बारे में कक्षा में चर्चा करो। पृष्ठ पैंतीस। सुरक्षित गाँव। राजा पर गाँव वालों की बातों का बहुत गहरा असर पड़ा। उसने आदेश दिया कि इस इलाके में कभी कोई पेड़ नहीं काटेगा और ना ही कोई शिकार करेगा। आज 300 साल बाद भी यहाँ के लोग जो बिश्नोई कहलाते हैं, पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं। रेगिस्तान में होते हुए भी यह इलाका आज भी हरा भरा है। जानवर बिना किसी डर के इधर उधर घूमते हैं। तुमने तीसरी कक्षा में जिस पेड़ से दोस्ती की थी, वह अब कैसा है? इस साल एक और नए पेड़ से दोस्ती करो। अपने दोस्त पेड़ों को क्या तुमने साल भर में मौसम के साथ बदलते देखा है? किसी एक पेड़ के बारे में लिखो। क्या उस पर फूल आते हैं? फूल क्या साल भर रहते हैं? पत्तियाँ किस महीने में झड़ती हैं? पृष्ठ छत्तीस। क्या उस पर फल लगते हैं? फल किन किन महीनों में लगते हैं? क्या तुमने ये फल खाए हैं? तुमने टीवी या अखबार में देखा या पढ़ा होगा कि फ़िल्म एक्टरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हुई थी। चर्चा करो, लोग शिकार क्यों करते हैं? क्या तुम्हें पता है कि शिकार करने पर सज़ा होती है? शिकार करने पर सज़ा क्यों रखी गई है? अपने दादा दादी से पता करके लिखो कि उनकी बचपन में जितनी तरह के पक्षी दिखाई देते थे, क्या उतनी ही तरह के आज भी दिखाई देते हैं? कौन से पक्षी कम हुए हैं? ऐसे कौन से जंतु एवं पक्षी हैं जो अब उनके Aas Paas दिखाई नहीं देते? पृष्ठ सैंतीस। Amrita के गाँव में बहुत सारी खेजड़ी के पेड़ थे। तुम्हारे इलाके में कौन से पेड़ ज़्यादा पाए जाते हैं? दो के नाम बताओ। अपने बड़ों से पता करो कि क्या इन पेड़ों की कोई ख़ास बात है।
खेजड़ी, यह पेड़ रेगिस्तान इलाके में खूब पाया जाता है। इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है और इसकी लकड़ी को कीड़ा भी नहीं लगता। इस पेड़ की फलियों की सब्ज़ी भी बनाई जाती है। इसकी पत्तियाँ वहाँ पर रहने वाले जानवर खाते हैं और इसकी छाया में तुम जैसे बहुत से बच्चे खेलते भी हैं। Amrita की कहानी। अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का चौथा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.